रेक्टी फायर रेक्टी फायर इसको बोलते है दिस्तकारी लिखे रेक्टी फायर लिखे लिखो वैसा युक्ती वैसा युक्ती युक्ती जो जो परत्यावर्ती धारा को परत्यावर्ती धारा को दिस्त धारा में बदलता है उसे दिस्त कारी कहते है परत्यावर्ती धारा को क्या करेगा दिस्त धारा में बदलता है उसे रेक्टी फायर कहते है अब रेक्टी फिकेशन इसको बोलते है दिस्त कारी करान चलो लिखो दिस्त कारी को परत्यावर्ती धारा को दिस्त धारा में बदलने की परकिरिया को बदलने की परकिरिया को दिस्त कारी करन कहते हैं देखो बाबू मने एसी एसी मने कौन सा करेंट करेंट कनभार्त कारी कुल रेक्टी फायर क्या बने गई डी-सी मने गा मने यहाँ आपने क्या डाला रो अजय मुलना क्या डाला यह क्या बनना है घुशी धारा इसी परोशेष को मुलुक्त क्या बोलते हैं रहर्किफिकेशन चलो ठाओ दिश्टकारी के परकार देखो माबू ताइपस अप रेक्टिफायर देखो माबू दो तरक होता है एक होता है फाफ बेब रेक्टिफायर रेक्टिफायर इसको बोलते आर्ध तराण तराण दिश्टकारी को दिखार दूसरा है फूल बेब रेक्टिफायर फूल बेब रेक्टिफायर इसको बोलते हैं पूर्ण तरांग दिश्टकारी चलो लिखो तो एक टॉपिक एम भी भी आए होगा क्यों कि अंसी अर्थी का है लिखे आर्थ तरंग दिश्टकारी में अर्थ तरंग दिश्टकारी में एक डायोड का उप्योग किया जाता है एक डायोड का उप्योग किया जाता है एक डायोड का उप्योग किया जाता है क्लिए तो देखो और्थ तरंग दिश्टकारी का कैसा बनेगा के त royalty लगए इस knight लगएग देखो कि यह रहा हम लोग AC input voltage क्या डालेगा यहां पर AC input voltage डालेगा AC और यहां पर हम लोग ऐसे लगाएंगे यह बार लगा हुआ है और single diode लगाएंगे यहां पर एक ही diode लगेगा यहां पर यह P होगा और यह यहां यहां पर लगेगा यही बनाये होंगे क्या है लोड रेसिस्टेंस क्या है लोड रेसिस्टेंस इसका इसका कोई जरूरत है नहीं वह इसे घेर सकता है इसको कोई बात नहीं है याल मने रोड रेसिस्टेंस और भी देखो यह भी आट्पूट और भी लिख सकता इसको सिंपल लिखो बी लिखो यह भी यह मन की वोल्टेज अक्रोस लोड यह क्या है डायोड है आप देखो इसका तरह रूप बेव रूप क्या होता है तो आप डालोगे कौन चीज़ एसी अरे डालोगे क्या क्या होगा डी सी अगा नहीं पार्ष्क लिए अगा ताइमपर डी पर डिकाशी का सिमबल है देख रहे हो एसी इनपूट वोल्टेज एसी इनपॉट अधो क्या निकले क्या वा क्या निकाला आपने चलो देखो इसी डाले आपने क्या पैसे लेकिना आरल आरल मन की लोड रेशिस्टर से घ्रोस करेंट जो होगा या वो इसके ब्लाइब हो गया लेकिने नीचे बिश्च निन्हों होगा फिर यह ब्लैंक चला जाएगा और यह एंस्याटी फिकर बनाया है मनें पार्शियली बनाएगा ये अंस्टर आश्च बनाएगा क्या बनेगा ये सी पार्शियली DC एक्रोस एक्रोस या ऐसे लिख दोने सिदा सिंपल में DC एक्रोस किसके एक्रोस RL के एक्रोस RL के एक्रोस वल्टेज आरल मन के लोड किसके अक्रोस लोड यह एसी इन्पूट voltage मान्य ब कर भाए ये अ चली मुंआई फिगर अ कर ellet निखे व्यूर्ण तरंग दिश्टकारी मैं सब्सक्राइब ह Lazare PBS दुसरा बंबन फूर्ण तरंग दिश्टकारी में दो डायोड का उप्योग किया जाता है जो जो AC बोल्टता को AC बोल्टता को पुर्णता DC बनाता है DC बनाता है DC बनाता है देखा बाबू देखा थ्यान दो इधर ठोरा सा इसे की दिएरी लगेगा बन यह करता है kasih इसमें दो डायोड लगाना है यह वाला इधर वाला तो यहीं चीजी है से में यहां पर एक डायोड लगा हो का यहां पर हम लोग लगाएंगा इसे यह लगता है यह डायोड वन है डायोड टू है यह पॉइंट ए है और यह वी पॉइंट है it's a child का इसका काम है कि ऐसी कोडीस कि बनानद यूह यह होगा और हो ओ यह यह इसकी तैंसर है यहां देखो लोड रेसिस्टनाश केसरी कोंधी लोगा VL या V incompet committed V output मनें V Output मनें निर्वात болtage झांथ निरगात voltage या बॉल्टता निरगवार्ट रें मनी सबाहत्व देखने धर और धीर धेक्ष देख आपने डाला EC 1 वोडेज और यहां किया मिल रहा U ? डीसी वौडेज इस डायोडस से कनभट होगा और इस देखो इसका बेब फर्म कैसा होगा जहां से देखो इदार वाह क्या गया इसने ठेक है बहुत बढ़ी आ गया से देखो यह तो गायोड वन पर है यह यह जो है यह पर तरंग रूप किस पर बिंदु ए पर तरंग रूप बेब फर्म पॉइंट ए अदेख नीचे क्या है भी है तो नीचे वाला नीचे सुरू करेंगे हम लोग देखो थोरा सा यह नीचे वाला नीचे से सुरू होगा वा रुको रुको एक मिनट रुको पहले इसको ऐसे मिला लेते हैं तब अच्छा लगएगा करने में इसको देखो आप अच्छा हो जागा यह देखो जा रहा है सुन दे अब देख यह भी पर परंग रूप सुन ले भी पर तरण रूप है अब देखें और फिगर आएगा इसका कनभार्ट रूप पुली तरण क्या बनाएगा डीसी बनाएगा तो देखो यह उपर लेगा पाला डायोड लेगा जी फिर नीचे बना लेगा अरे यह उपर सगया इसे और यह नीचे सगया इसे हाँ दोनों बनेगा हो एट मना रहा हूं अभी तेरे सामने हाँ को यह इस होता चला देगा हमाने पूर्ण Each decision कि ए motion and कि यह क्या होगा डीटू के कारण किसी में लिग दे हैं और यह क्या होगा दी वन के कारण और फिर यह क्या होगा हाँ डी टू के कारण यह होता चला जाएगा चलो उठाओ एंस यार्टी का टॉपिक है यह और ने इसको लिखे का आरल के क्रोस बॉल्टेज चलो अ बर्यक्ट अ बर्टा अ चलो लिखो लिखोद बाबु पास बिशिक पी अन्जंग्सल डायोड में पास बिशिक पी अन्जंग्सल डायोड में पी अन्जंग्सल डायोड में पास बिशिक पी अन्जंग्सल डायोड में को ऑफ दिशिक ने लिखने आथा है हां पस दिशिक पियां जन्सन दायोड में पस दिश्ट पस दिश्ट आइसे लिखता है ठीक है कि दायोड पे करांतिक पेी आजला सब्सक्राइब ट Apr pan डायोड में करांतिक पुछ्टू क्रांतिक पशलिशिक म着 वर्टथा पर लोट दो पर चरड़ बिदुधारा सार्भूत रूप से निर्वर नहीं करता है निर्वर नहीं करता है जिसे भंजन बोलता कहते है देखो ध्यांस एक करेंट हो जागा इधर मैनस भी होगा पलस भी होगा यह पलस आया है यह मैनस आया है करेंट देखो यहां यह इसा देखो ध्यांस इसा बने गा यह देखो ध्यांस एक ग्राप यह भी आए करेक्ट्रेशिद आप डायोड भी आई यह देखो यह के एन डवली दी ऐसे क्यों नहीं बनना न तो यही होता है ब्रेक डॉन भॉल्टेज रिवर्स बाइस रिवर्स बाइस ब्रेक डॉन भॉल्टेज बनाओ तो ले अक्षेशल परपर्शो प्लेंजेंशन डायोड क्या होता है तो जेनर डायोड होता है जो पुछता है कभी कभी जेनर डायोड जेनर डायोड लिखो मुँ बंद करने के लिए बोले हां तुमको जेनर डायोड लिखो जब पी टाय परचालक पी टाय परचालक एवं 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 एण टाय परचालक को अत्या धीक अत्या धीक अप मिश्रित किया जाता है अप मिश्रित किया जाता है तो तो जेनर डायोड बनता है अत्याधीक अप मिश्रित किया जाता जेनर डायोड बनता है यह यह भंजन बोल्टता पर कार्ज करता है कार्ज करता है देखो सिम्बोल जेनर डायोड का इसम क्या आउगा त्याधीक डौफी देखो आजित यहां देखो यह तो पी अंग्सन है अरे है ना यह होता पी टाइप और यह होता है अन टाइप निगेटिव टाइप को टेला कर देखो बार को टेला कर देंगे तो यह हो जागा जेनर डायोड यह अत्याधीक डौफीत को सो कर रहा है किसको सो कर रहा है अत्याधिक डॉपित कोशो कर रहा है चले बनाई प्रिकर्ट लिखो ए वॉल्टेज नियां तराक लिखो तो हाँ वॉल्टेज रेगुलेटर वॉल्टेज और नियांतरित वॉल्टेज को ओईसा युक्ति जो और नियांतरित वॉल्टेज को नियांतरित करता है उसे बॉल्टेज नियांतरिक कहते हैं वॉल्टेज नियांतरिक कहते हैं इसमें जेनर डायोड का उप्योग क्या जाता है जेनर डायोड का उप्योंक किया जाता इसमें जेनर डायोड का ये उप्योंक किया जाता देखो फिकर देखो नेर किस पर और वरग करता है को Жelect करता है अब ये बता है देखो सौर्स का रिसिस्टेंस है और यहां पर लगेगा लगाना है यहां पर अब देखो द्यांस यह जो है इसके अख्रोस वॉल्टेज देगा हम लोगों को यह क्या होगा आरल होगा अब देखो इदर प्हेले आर्ल के यह जो वॉल्टेज होगा यह भी आॉल्टेज देगा अÜसकोह मुद्ज का वाल्टेज अर्पूर्ट वॉल्टेज और जानर वल्टेज और यहां पर क्या डालोगे आप आम डालोगे इसको सीधे भी ले सकते हो इसको सीधे लाइन में भी ले जा सकते हो यहां पर क्या होगा अन रैगूलेटेड वल्टेज यह और नियंतरीद वल्टेज है और नियंतरीद वल्टता और यहां होगा नियंतरीद वल्टता चलों बनाओ करेंट इस आएगा यहां पर इधर जाएगा इधर जाएगा यह आयल रहेगा तो आई जी क्या होगा आयल प्लस आज देखो अधित यह पर मुलाएगा करेंट का अगर इसकी अक्रोस वल्टेज हम लोग भी अपला करते हैं ठीक हो जाएगा करेंगे हो जहगा झाल प्लस आएगा आई इसी sensory झाल झाल